Hello dear students, अब हम maths का वर्ग कर रहे हैं, maths में आज हम करेंगे long and short, लंबा और छोटा An object being long or short tells us about its length, जो long or short है वो हमें length के बारे में बताते हैं, ठीक है? अब यह देखिए, यह long है, यह short है, यह long है, यह short है, देखिए यह भी fish है, यह crocodile, lizard है न, इनकी length बताते हैं, इनकी लंबाई बताते हैं, यह long, short, long, short, छीक है? यह लंबा चोटा, आपको पता है न, कौन सा बड़ा होता है, कौन सा चोटा होता है, उसके according, tick in the circle for the long objects and cross for the short objects, जो long है उस पर हमने tick करना है, और जो short है उस पर हमने cross करना है, अब आपको यह पता ही है, इसके according, length के according आपको पता ही है, यह long है, तो long पर टिक करेंगे, short हम प्रोस यह भी लोंग है और यह शोट है लोंग शोट यह आपको पेस ऐसे राइट करना है यह आपका मैट्स का वर्क है बेटा आप इसे कम्प्लीट करेंगे ओके तैंक यू एव नाइस टे